नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टेक्निकल एनालिसिस सीरीज में। और आज के एपिसोड में हम चैनल पैटर्न के बारे में डिस्कशन करेंगे। और सबसे पहले चैनल में हमें जो तीन टाइप के चैनल होते हैं उनमें से आज हम जो टॉपिक कवर करेंगे वो होगा Horizontal Channel. इसको हम साइडवेज चैनल भी बोल सकते हैं। साइडवेज चैनल के अंदर हमें कैसे ट्रेडिंग करनी चाहिए, कैसे एसएल लगाने चाहिए, एग्जाम्पल के साथ इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में ये पैटर्न को स्टडी करेंगे। तो दोस्तों अब शुरुआत करते हैं। आप जैसे इमेज देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, Horizontal Channel मतलब क्या, एक नॉर्मल चैनल साइडवेज था जिसमें सपोर्ट होगा, रेजिस्टेंस होगा, ओके। और सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में भाव जब ज्यादा टाइम फ्लक्चुएट करता है और लेट से टू मंथ्स थ्री मंथ्स, कभी कभार हमें शॉर्ट टाइम पे भी दिखता है और छोटे टाइम फ्रेम के अंदर भी ये चीज दिख सकती है। बट नॉर्मली अभी मैं आपको डेली चार्ट के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूं, तो ऑलमोस्ट अगर टू थ्री मंथ्स अगर आपको साइडवेज प्राइस एक्शन होता हुआ दिखाई दे एक ही रेंज के अंदर, एक ही दायरे के अंदर, तो आप समझ जाइए कि वो एक साइडवेज चैनल जैसा फॉर्मेशन है जिसके अंदर बुल्स और बेयर दोनों ही फाइट कर रहे हैं अपनी अपनी तरफ मार्केट का डायरेक्शन लेके जाने के लिए। अब दोस्तों अधिकतर ये जो चैनल फॉर्म होते हैं, ओके, तो ये चैनल किन किन जगह पे फॉर्म होते हैं उसके बारे में मैं अभी डिस्कस करता हूं। तो दोस्तों ये जो चैनल होता है यह हमें एक्यूमुलेशन, कंटिन्यूएशन, डिस्ट्रीब्यूशन, ये तीनों ही फेज में रेलेवेंट है। इसका क्या मीनिंग है? तो दोस्तों अगर मैं आपको लेट से कोई भी ट्रेंड का स्टार्ट बताऊं तो स्टार्ट में एक एक्यूमुलेशन फेज आता है, उसमें भी हमें ये चैनल दिख सकता है। उसके बाद वहां से मार्केट डायरेक्शन अपवर्ड लेता है, उसके बाद हमें अगेन एक चैनल फॉर्मेशन दिख सकता है। This is nothing but a continuation, ठीक है। ये बेसिकली फर्स्ट जो हमें ये फेज मिला ये एक्यूमुलेशन का फेज था। सेकेंड फेज जो है ये कंटिन्यूएशन कब बनेगा? जब भाव यहां से ऊपर ब्रेकआउट देगा और फिर अगेन एक चैनल टाइप स्ट्रक्चर बनाता है भाव, ओके। तो आप देख सकते हैं एक बार हमें ब्रेकआउट मिल जाए तो हम इसको कंक्लूड या हम एक इन्फ्रेंस निकाल सकते हैं कि ओके ट्रेंड के स्टार्ट में हमें एक चैनल बनते हुए दिखाई दिया तो ये एक्यूमुलेशन से अभी हो रहा है। This is just an inference, हम पक्के तरीके से नहीं कह सकते। ट्रेंड के बीच में हमें रेक्टेंगल मिल रहा है और वहां से भाव ऊपर जा रहा है तो उसको कंटिन्यूएशन में डाल देंगे हम, but this is just an inference. और अगर हमें ट्रेंड में ही लास्ट जो अभी इस पर्टिकुलर मैंने जो एग्जांपल यहां पे ड्रॉ किया है, let's say this is first, second and this is our third sideways channel, और अब यहां से भाव अगर नीचे जाना स्टार्ट कर दे then we can infer कि ये जो थर्ड जो कंसोलिडेशन था बेसिकली यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन हो गया है, और डिस्ट्रीब्यूशन के बाद जो सेलर्स हैं उनमें ज्यादा पावर है, जो बेयर्स हैं उनमें ज्यादा पावर है, इस वजह से वो भाव को नीचे लेके जाने में सक्सेसफुल हो चुके हैं। तो इस वजह से ऐसा हम समझ सकते हैं कि ये जो साइडवेज चैनल है, अब कई लोग इसको रेक्टेंगल भी बोल सकते हैं, rectangle pattern, okay, but this is a sideway channel. ये आपको तीनों ही ये फेज में दिखेगा, एक्यूमुलेशन, कंटिन्यूएशन, डिस्ट्रीब्यूशन। इस वजह से इसका इंपॉर्टेंस काफी होता है ट्रेडिंग के अंदर। अब दोस्तों, अब आपको पता चल गया कि ये तीनों ही फेज में, अ, लागू होता है। जैसे हम फ्लैग पैटर्न बोलते हैं, अच्छा flag is an continuation pattern, वो आपको इन फर्स्ट जो फेज होता है मार्केट का, थर्ड जो फेज होता है वहां पे नहीं देखना चाहिए और मिलता भी नहीं है, ओके। उसी तरीके से जो साइडवेज चैनल या रेक्टेंगल है, ये हमें तीनों ही फेज में मिलता है, इस पे हमें इसके लिए काफी इंपॉर्टेंस देना चाहिए। अब दोस्तों इसमें कैसे ट्रेड करना है हमें, तो अगर हम यहाँ पे चार्ट देख सकते हैं जो मैंने यहाँ पे बनाया है, यहाँ पे हम देख सकते हैं almost four to five times horizontal channel में भाव टच कर रहा है। अब आपके मन में सवाल आएगा दोस्तों कि, कि जरूरी है चार बार टच करना या तीन बार टच करना, तो as per the rule we at least want two touch points, ठीक है। Let's say भाव इधर गया, this is one touch point, नीचे आया, okay, now this is one, this is two touch point, again ऊपर गया, टच पॉइंट, ओके। तो यहां पे दो टच पॉइंट मिलने के बाद हम ये अगेन एक नॉट पक्के तरीके से बट एक इन्फर कर सकते हैं कि ये एक चैनल पैटर्न बन रहा है, ओके। इसका कंफर्मेशन कब आएगा, दो दो पॉइंट तो आपको मिलना ही चाहिए। ये साइडवेज चैनल में है, ये थर्ड पॉइंट पे हमें कंफर्म कर देगा। तो जब तीसरी बार नीचे आता है और हल्का सा ये रिवर्सल देता है तो आप समझ जाइए कि ये चीज कंफर्म हो चुकी है, ठीक है। दो पॉइंट पे हमें सिग्नल मिल जाता है, तीसरे पॉइंट पे हमें कंफर्मेशन मिल जाता है कि this is a channel, और जो भी हम जो पैटर्न देखते हैं, जो चैनल के और जो दो पैटर्न देखेंगे उसमें भी सेम रूल लागू होगा। तो दोस्तों ये आपके मन में अब क्लियर हो जाना चाहिए। अब दोस्तों जो अगली चीज है इसके अंदर, जैसे मैं बता रहा था, अगर प्राइस ब्रेकआउट लेता है रेजिस्टेंस या सपोर्ट से तो हमें कैसे ट्रेड करना है, ये अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट सब टॉपिक है अभी। तो दोस्तों जैसे हम चार्ट में देख सकते हैं, यहाँ पे भाव रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर जा रहा है, ओके। और जब रेजिस्टेंस को तोड़ता है भाव, तो वो टाइम पे जो भी कैंडल तोड़ेगी वो भाव को हम उसके नीचे ऐसे लगा देंगे, सिंपल एज that. और उसके बाद जो हमारा टारगेट आएगा वो आएगा जो चैनल का या ये आपका रेक्टेंगल का जो डिस्टेंस है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का, वो टारगेट हम कैलकुलेट करेंगे। तो हमारे केस में आप इमेज में देख सकते हो ये जो लेंथ है इसी को ही हमने ऊपर प्लॉट कर दिया है रेजिस्टेंस के ऊपर, तो इस तरीके से हमें ये चीज मिल जाती है, टारगेट ऑब्जेक्टिव हमारे मिल जाते हैं। और एसएल जो भी कैंडल का हमें ब्रेकआउट मिल रहा है उसके लो के नीचे, प्रिफरेबली हम ऐसा क्यों बोलते हैं जिससे कि अगर मैं आपको ऐसा बोल दूं जस्ट रेजिस्टेंस के नीचे लगा दो तो थोड़ा वेग हो जाता है, इस वजह से जो भी कैंडल ऊपर निकल रही है उसका लो कर लो आप, तो ये आपके मन में भी शंका नहीं रहेगी कि यार इतना लगाऊं कि जस्ट नीचे लगाऊं कि थोड़ा और नीचे लगाऊं, ओके। और टारगेट तक हमें वेट करना है। चाहिए तो आप मिडवे में हाफ प्रॉफिट बुक कर सकते हो। मिडवे मतलब क्या, हाफ पोल पे आप थोड़ा प्रॉफिट बुक कर सकते हो और अपने एसएल को ट्रेल पे ला सकते हो कॉस्ट पे, ओके। अब दोस्तों सेम चीज ब्रेकडाउन पे होती है, ओके। अगर भाव सपोर्ट तोड़ के नीचे चले जाए तो हमें एक ब्रेकडाउन मिलता है और ब्रेकडाउन जैसे ही अचीव होता है हम उसके अंदर शॉर्ट सेल की पोजीशन बनाते हैं by keeping SL of the candle which is given breakdown, और वहां पे हम उसको ट्रेल करते हैं till the target is achieve. अब ये हो गया हमारा थियोरेटिकल पॉइंट्स, ठीक है। इसमें हमने देखा रूल क्या है चैनल के, किस स्ट्रक्चर में बन सकता है, और ये पैटर्न तीनों स्ट्रक्चर में बन रहा है, इसलिए इसको हम न्यूट्रल पैटर्न भी कहते हैं, क्योंकि कहां पे भी डायरेक्शन जा सकता है ये स्ट्रक्चर बनने के बाद। और आपने देखा एंट्री, एसएल और टारगेट कैसे लगाते हैं इसके अंदर। अब हम सीधा प्रैक्टिकल एग्जांपल पे चलते हैं और चार्ट को एक बार देखते हैं और अलग-अलग चार्ट्स पे जहां पे ये फाइंड आउट हुआ है वो एक बार हम देखते हैं। आप सब देख पा रहे होंगे औरोबिंदो का चार्ट फिलहाल यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये चार्ट पे प्लॉट कर रखा है ट्रायंगल पैटर्न, ओके। आप देख सकते हैं सी दिस द जो भी ये हमारा प्राइस एक्शन डेटा दिख रहा है फिलहाल औरोबिंदो का, ये देख के पता चल ही रहा है ये एक साइडवेज फॉर्मेशन में ही था, ओके। ये काउंटर ज्यादा हिला नहीं जो हम डेटा ले रहे हैं तीन साल में। और जब ये रेक्टेंगल फॉर्मेशन बनी, okay, this is almost a six months data, okay, ये ऑलमोस्ट इसने छह महीने लगाए रेक्टेंगल फॉर्म करने के लिए। आप इसके अंदर देख सकते हैं मल्टीपल टच पॉइंट्स आ रहे हैं, ओके। और जब ये पैटर्न फॉर्म हुआ, ओके, तो यहां पे किसी को ये नहीं पता कि यार ये ऊपर ब्रेकआउट आएगा क्या नीचे आएगा। अगर ऊपर आता then this was an accumulation phase और हमें ये बड़े जो कंसोलिडेशन है उसका ब्रेकआउट मिल जाता। बट हमने क्या देखा, इसको ब्रेक डाउन देते हुए, ओके, तो हम देख सकते हैं यहाँ पे एक ब्रेकडाउन मिला है। ब्रेकडाउन के साथ ही साथ हम यहाँ पे एक रीटेस्ट भी देख पा रहे हैं। This is an different subject but मैं आपको क्विकली बता देता हूं। ब्रेकडाउन के बाद वापस भाव अपने जो एक बार ऊपर जाने की कोशिश करता है तो ये जो सपोर्ट था ये एक रेजिस्टेंस बन जाता है। चेंज ऑफ पोलैरिटी का ही कॉन्सेप्ट है। इसके बाद हम देख सकते हैं काउंटर वन वे डाउन गया। अब दोस्तों जस्ट क्विकली दिखाने के लिए यहाँ पे मैं प्लॉट कर देता हूं। आप देख सकते हो रेजिस्टेंस के ऊपर हमें काफी सारे ये, अ, टच पॉइंट्स मिल रहे हैं और यहाँ पे हमें मल्टीपल टच पॉइंट के साथ इसके ऊपर प्लॉट करके हम ये देख सकते हैं कि एक परफेक्ट सिमेट्री मिली है हमें रेक्टेंगल पैटर्न की। Now similar goes to the support, ठीक है, तो सपोर्ट में भी हमें सेम चीज देखने मिलती है, जो टच पॉइंट्स है काफी ज्यादा है, okay. So just to show you all, हम देख सकते हैं मल्टीपल सपोर्ट्स ले रहा है इसी भाव के around, which is nothing but 700 level.
अब इसका टारगेट जैसा हमें कैलकुलेट करना है, इमेज में दे-, देख रहे थे हम लोग कि नॉर्मली एक जो डिस्टेंस है हम कैलकुलेट करेंगे of the support and resistance. We can see the distance and now we will plot this distance को हम इसको सपोर्ट पे कर रख देंगे because this is an breakdown. और हमारे जो टारगेट्स थे ऑलमोस्ट 590 के लेवल के थे। This is an 100 point rectangle which is form और ये टारगेट अचीव करने के लिए almost one and half month one one would have to wait. ठीक है, तो ये चीज का भी हमें ध्यान रखना है कि इंस्टेंट नहीं होगा, one, one, one and half month, कोई कोई केस में 2-3 महीने भी लग सकते हैं। So we need to sit, पूरा ऐसा लगा के हमें कुछ ज्यादा सोचना नहीं है, टारगेट आएगा तो बुक करेंगे, ऐसा आएगा तो बुक करेंगे। अब दोस्तों नेक्स्ट एग्जांपल की ओर चलते हैं और नेक्स्ट एग्जांपल जो है वो हम देख सकते हैं डेल्टा कॉर्प का। अब दोस्तों ये एक जेन्युइन रेक्टेंगल ही पैटर्न है, ओके, और ये ट्रेंड के टॉप में बना है और इसका ब्रेकआउट भी मिला बट ये फेल हो गया। तो मेरा काम यही नहीं है मैं आपको सिर्फ राइट वाले पैटर्न बताऊं, आप देख सकते हो कि 60% of the time, 65% of the time this will work. तो इसलिए आपको ऐसा लगाना जरूरी है। This is a valid pattern. अगर यहाँ पे हमने एंट्री बनाई थी, so this was an S L 290 which got hit. और उसके बाद आप देखिए, आप अगर रेक्टेंगल पैटर्न ट्रेड कर रहे हैं, आप बोलते हैं यार मेरे को लॉस नहीं बुक करना, मैंने लिया है ये तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ पंद्रह पे, बट आप अगर इधर लॉस बुक कर लेते हैं, आप देख सकते हो आपका ये पूरा पैसा वेस्ट हो जाता, प्लस आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। इस बीच जो अलग-अलग पैटर्न बन रहे हैं मार्केट्स के अंदर, डिफरेंट काउंटर्स के अंदर, ओके, तो वो आप मिस कर जाओगे। सो इसीलिए डिसिप्लिन वे से 290 आता तो हम निकल जाते हैं। और इसने ऑलमोस्ट 30% ऑफ the अपना लेंथ अचीव किया, बट इट फेल्ड। हम देख सकते हैं यहाँ पे वन साइड मूवमेंट ब्रेकआउट के बाद, बट ये फेल हो गया। सो एसएल जो हुआ हमें लेना चाहिए उसको। मैं चाहता तो आपको ये वाला पिक्चर नहीं दिखाता, देन आप बोलते अरे सर आपने तो सारे ही राइट बताया, एक्चुअल लाइफ में ऐसा नहीं होता। सो एक्चुअल लाइफ में 60% ही हमें 60-65% से ज्यादा एक्यूरेसी पकड़ के नहीं चलनी है कोई भी प्राइस एक्शन पैटर्न के ऊपर। अब दोस्तों जो नेक्स्ट एग्जांपल है वो मैं लगाना चाहता हूं, जो दो एग्जांपल है वो जो थोड़े करंट में बन रहे हैं, ओके। तो पहला एग्जांपल है वंडरला हॉलीडेज, ओके। ये अभी रिसेंटली ब्रेकआउट दिया है और मैं बता दूं ये कोई एक रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूं, ओके। इसने यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया है, एक रेक्टेंगल फॉर्मेशन है और ये जो फॉर्मेशन हो रहा है, ओके, ये ऑलमोस्ट एक अप ट्रेंड के बाद हो रहा है, बट इस काउंटर ने अब तक अपना प्री पेंडेमिक हाई को ढंग से निकाला नहीं था, जो पर्टिकुलर अभी वाली कैंडल निकाल रही है उस चीज को, तो इसका थोड़ा सा इंपॉर्टेंस और बढ़ जाएगा।
अब अगेन ये रेक्टेंगल का ब्रेकआउट हो गया and this is pre result से पहले मूव आ रही है। ओके, सो अब थोड़ा चॉपी हो सकता है, वोलेटाइल हो सकता है, बट अगर हम इस स्टडी को यहाँ पे लगाना चाहें तो हमारी जो एस एल है 250 पे आता है और जो एंट्री थी वो ऑलमोस्ट 270 पे हो जाती थी। ओके, अब दोस्तों इस पर्टिकुलर सिनेरियो में मैं आपको कुछ टीजीएसएल लगा के नहीं बता रहा, आप खुद ही चेक कर लीजिए वंडरला हॉलीडे पे, ठीक है। और मैं फिर से बता दूं, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, हमारी खुद की भी पोजीशंस कभी कभार होती है जिस स्टॉक के बारे में हम बात करते हैं, सो स्ट्रिक्टली आप अपनी स्टडी पे ही देखिए। अब दोस्तों जो गेल का काउंटर है वो मैंने आपको एक अपसाइड का बताया, यहाँ पे एक डाउन साइड में रेक्टेंगल फॉर्मेशन जहाँ पे मिल रहा है गेल के अंदर, आप ये प्राइस एक्शन पैटर्न देख सकते हैं। That was for upside, this is for a down side, but इसमें उसमें ब्रेकआउट अचीव हो चुका था। Okay, now see the difference, उसमें ब्रेकआउट अचीव हो चुका था, इसमें अभी तक ब्रेकआउट अचीव नहीं हुआ है। सो अब लोग क्या करते हैं, जब ये प्राइस इधर आता है 128 पे, लोग बोलते हैं ब्रेकडाउन हो जाएगा। आप देखिए ये चार्ट ने कितने बार इस लेवल पे रिवर्सल मारा है। You can see the chart is going like this. यहाँ पे काफी लोगों ने ब्रेकडाउन प्रेडिक्ट किया था, अगेन they failed, again नीचे आया, अगेन they failed, और अभी ये वापस नीचे आएगा। तो हमें क्या करना होता है इस सिचुएशन के अंदर, 125 का लेवल जिस टाइम पे ब्रीच करे तभी हम इसको मानेंगे breakdown. Okay, so rectangle pattern जो भी हम ये पैटर्न देखते हैं कंसोलिडेशन या लॉन्ग टर्म, मतलब लॉन्ग टाइम पे ये पैटर्न बन रहे हैं, उसमें आप प्रीएम्प्ट ना करें, क्योंकि आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस भी काफी सेट होता है, सपोर्ट भी सेट होता है और काफी बाइंग एंड सेलिंग इंटरेस्ट बनता है इन एरिया में। ओके, तो दोस्तों मैंने आपको चारों डिफरेंट टाइप के एग्जांपल दिखाए, एक परफेक्ट सिमेट्री बताई, एक फेल्ड बताया, एक जस्ट ब्रेकआउट जो हो रहा है वो बताया मैंने, और एक जो ब्रेकआउट सून जिसको हम कहते हैं ब्रेकडाउन सून, जो ब्रेकडाउन दे सकता है उसको बताया। ओके, और अगर आपने पिछला वाला मेरा वीडियो देखा होगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे साइडवेज में भी एक एच एन एस बन रहा है। ओके, तो ये चीजें थोड़ी ऐड कर देती हैं, बट इससे हमें प्रीएम्प्ट नहीं करना यार ये पक्का ब्रेकडाउन देगा। ओके, तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आप एंड तक अगर देख रहे हो तो ये बहुत ही अच्छी बात है। कई लोग बीच बीच में से स्किप करके देखते हैं और इंपॉर्टेंट चीजें मिस कर जाते हैं। मैं जानता हूं वीडियो थोड़ा लंबा है, बट अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आप इस नॉलेज को यूज कर सकते हैं अपने ट्रेडिंग के अंदर और डेफिनेटली ये आपको वर्थवाइल लगेगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और जिन व्यूअर्स ने अभी तक ये वीडियो को पहली बार देखा है और हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर Chartmojo के चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियोस को लाइक करें और बेल नोटिफिकेशन दबाना ना भूलें। Till then take care and I will meet you in the next episode.